जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल Target Selection में। साथियों आज की इस वीडियो में आप देखेंगे हिंदी के प्रश्न, सामान्य ज्ञान के प्रश्न, करंट अफेयर के क्वेश्चन, उसके बाद साथियों रीजनिंग के और मैथ के क्वेश्चन देखेंगे। आज की इस वीडियो में साथियों अगर हम लेवल की बात करते हैं तो हिंदी का लेवल आज काफी अच्छा है। तो अगर हिंदी के लेवल में यानी कि हिंदी के क्वेश्चंस में से जो कि सैंतीस क्वेश्चंस होंगे, अगर सैंतीस क्वेश्चंस में से आप साथियों पच्चीस क्वेश्चन भी कर देते हैं, क्योंकि आज लेवल थोड़ा अप है साथियों, अच्छा लेवल है। उसके बाद जीएस की अगर साथियों बात करते हैं तो जीएस के अड़तीस क्वेश्चन रखे हैं और इन अड़तीस क्वेश्चन में से साथियों आपका स्कोर सत्रह या अट्ठारह के आसपास का आना चाहिए। उसके बाद रीजनिंग का मैं आपको स्कोर बता दूंगा उसी समय, और मैथ का स्कोर साथियों मैं आपको बता दूंगा। देखिए अगर पहला प्रश्न की अगर बात करें कि निम्नलिखित किस शब्द में अधिकरण कारक का प्रयोग हुआ है। अब बहुत सारे बच्चे इसका आंसर नहीं दे पाएंगे तो मैं आपको बताता हूं। देखिए साथियों रेखा चित्र का मतलब क्या होता है, रेखाओं का चित्र, तो यहाँ पर तो संबंध कारक हो जाएगा। उसके अलावा अगर बात करें गंगा जल यानी कि गंगा का जल, अब यहाँ पर का आ रहा है ना, तो जहां का आता है वहां पर संबंध कारक हो जाता है। उसके अलावा अगर बात करते हैं साथियों यहाँ पर वाहनारूढ़ की, देखिए जब हम बात करते हैं तो इसका मतलब होता है वाहन पर आरूढ़, वाहन पर आरूढ़, तो पर जहां पर होता है साथियों तो वो अधिकरण कारक हो जाता है। में हो तब भी अधिकरण कारक, पर हो तब भी अधिकरण कारक। तो कुल मिला के आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए निम्नलिखित में कौन सा अनिश्चयवाचक सर्वनाम नहीं है, बताइए। चलिए देखिए यहां पर अगर बात करें कुछ भी ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, कुछ ना कुछ ये भी अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, और सब कुछ ये भी अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, लेकिन ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम नहीं है, तो यही आपका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कंठ ध्वनियां इसमें से कौन सी है? देखिए आप सभी लोग जानते हैं कि का, खा, गा, घा ये सब कंठ ध्वनियों के अंतर्गत आती है, तो यहां पर सिर्फ और सिर्फ का खा लिखी है, तो ये आपकी कंठ ध्वनियां हो जाएंगी। राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। अब उसके बाद देखिए या, रा, ला, वा की अगर बात करते हैं तो ये किस वर्ग के अंतर्गत आता है? तो ये साथियों चारों की अगर बात करें ना तो ये तो अंतःस्थ व्यंजन कहलाए जाते हैं। ये कैसे व्यंजन कहलाए जाते हैं? ये अंतःस्थ व्यंजन कहलाए जाते हैं। आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अब उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि वृक्षों से पत्ते झड़ते हैं, इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि कारक कौन सा है, बताइए। तो देखिए वृक्षों से पत्ते झड़ रहे हैं यानी कि अलगाव हो रहा है, पत्ते अलग हो रहे हैं वृक्ष से, तो जहां पर भी साथियों ऐसा होता है कि पत्ते मतलब कुल मिला के अलगाव पैदा होता है तो वहां पर आपका अपादान कारक ही होता है। तो जिनका आंसर सी था तो बिल्कुल सही था। अब उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि नीचे दिखे शब्दों के उपयुक्त पर्यायवाची बताएं, यानी कि पर्यायवाची आपको बताना है अमृत शब्द का। तो अमृत का पर्यायवाची पीयूष होता है, उदक होता है, अंबु होता है या शहद होता है। तो साथियों क्या होता है? पीयूष होता है, जिनका आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर ए है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए मरकट का साथियों क्या पर्यायवाची होता है? तो मरकट को क्या कहा जाता है? बंदर को एक तरीके से मरकट कहा जाता है। राइट आंसर आपका सी के साथ जाएगा। मेधावी का साथियों पर्यायवाची बताइए किसका? मेधावी का साथियों पर्यायवाची क्या होगा? तो मेधावी का पर्यायवाची क्या निष्ठावान होगा या विद्वान होगा या विचारशील होगा या प्रतिभाशाली होगा? तो मैं कह सकता हूं साथियों प्रतिभाशाली होगा। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। उसके बाद देखिए ए नहीं बल्कि डी हो जाता है। सनसनाहट यहां पर एक शब्द लिखा हुआ और पूछा जा रहा है कि इसमें कौन सा प्रत्यय है, तो सनसनाहट की अगर बात करते हैं साथियों यहां पर आहट प्रत्यय हो जाएगा। राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। अब उसके बाद देखिए अधिमानता शब्द में उपसर्ग साथियों कौन सा है बताइए। तो यहां पर अधि एक शब्द अलग हो जाएगा और मानता अलग हो जाएगा, यानी कि उपसर्ग की अगर बात करेंगे तो अधि यहां पर उपसर्ग हो जाएगा। जिनका भी आंसर सी था तो बिल्कुल सही था। भरपेट किस समास का उदाहरण है बताइए। देखिए जहां पर भी मैं आपको कई बार बतला चुका हूं, जहां पर भी साथियों क्या आ जाए, जहां पर भी अगर पहला पद साथियों प्रति आ जाए, पहला पद बड़ा आ आ जाए, पहला पद साथियों भर आ जाए, तो वहां पर हमेशा अव्ययी भाव समास होता है। ये आप लोग ध्यान रखेंगे। आंसर आपका अगर है ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। नवग्रह शब्द का समास भेद बताइए बताइए। अब यहां पर अगर साथियों बात करते हैं ना, देखिए यहां पर अगर साथियों हम लोग बात करते हैं क्या, अगर बात करते हैं जहां पर भी संख्यावाचक शब्द पहले आ जाए तो वहां पर कौन सा समास होता है, वहां पर आपका द्विगु समास होता है। इसलिए सही जवाब आपका अगर है ऑप्शन नंबर सी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब यहां पर आपको विलोम बताना है कि कृतज्ञ का साथियों विलोम क्या होगा बताइए। तो आप सभी लोग जानते हैं कि कृतज्ञ का विलोम होता है कृतज्ञ। कृतज्ञ मतलब होता है एहसान को मानने वाला और कृतज्ञ मतलब होता है एहसान को ना मानने वाला। तो जिनका आंसर यहां पर ए था तो बिल्कुल सही था। अब उसके बाद देखिए कि संकीर्ण का विलोम क्या हो सकता है साथियों बताइए। तो संकीर्ण का विलोम क्या हो सकता है, यहां पर विकीर्ण हो सकता है। राइट आंसर आपका जाएगा सी के साथ। उसके बाद देखिए धातुष्मा में साथियों संधि कौन सी है, ये आपसे कुल मिला के यहां पर पूछा जा रहा है बताइए। साथियों अभी तक अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि इस वीडियो को आप सभी लोग एक बार लाइक जरूर कर दीजिए और बता दीजिए कि धातु ऊष्मा में कौन सी संधि। देखिए इसका संधि विच्छेद करेंगे तो धातु धन ऊष्मा आ जाएगा, यानी कि इसमें कौन सी संधि होगी, दीर्घ संधि होगी। सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। उसके बाद देखिए निहि धन कलंक, इसका अगर संधि करें तो साथियों कैसे करेंगे, क्या होगा इसका संधि, यहां पर ये वाला होगा, ये वाला होगा, ये वाला होगा, ये ये वाला होगा। तो साथियों अगर बात करें कौन सा वाला होगा, निष्कलंक जैसे लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर डी में, यही साथियों निहिधन कलंक का संधि हो जाएगा। और आपसे पूछे निष्कलंक का संधि विच्छेद क्या होगा तो निहिधन कलंक, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए हिंदी के शब्दों का लिंग निर्धारण, क्या साथियों हिंदी के शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है। देखिए मान लीजिए मैंने लिखा क्या रोहन अच्छा खेलता है या रोहन खेलता है, तो यहां पर कौन सा लिंग आया, यहां पर साथियों एक तरीके से पुल्लिंग आया, खेलता है। अगर मैं रोहन की जगह साथियों सावित्री लिख दूं तो रोहन खेलती है हो जाएगा, क्रिया बदल जाएगी। तो कुल मिला के जो भी साथियों लिंग में बदलाव होता है वो साथियों संज्ञा के आधार पर होता है, संज्ञा जैसी है वैसे लिंग का निर्धारण करना होगा। निम्नलिखित में से कौन सा रस बीभत्स रस का विरोधी रस है आपसे पूछा जा रहा है। तो आप लोग ध्यान रखेंगे जो श्रृंगार रस होता है तो ये बीभत्स रस का विरोधी रस होता है और ये एग्जाम में क्वेश्चन आपसे पूछा ही पूछा जाता है। उसके बाद देखिए दोहे में साथियों कितनी मात्राएं होती हैं, तो दोहे में 24 मात्राएं होती हैं। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ हो इस शब्द के लिए एक शब्द अगर मैं आपसे पूछूं तो आप क्या बताएंगे, तो साथियों आपको कुलीन बताना चाहिए, यानी कि जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ हो इस शब्द समूह के लिए एक शब्द क्या होगा, कुलीन होगा। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। अब उसके बाद देखिए तिलक किस प्रकार का शब्द है बताइए। चलिए तो साथियों यहां पर अगर बात करें तिलक कैसा शब्द है, तत्सम है, तद्भव है, देशज है या संकर है, तो ये साथियों एक तत्सम शब्द है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। अब उसके बाद देखिए पक्ष की अगर बात करते हैं तो पक्ष का तद्भव रूप क्या होगा साथियों बताइए। देखिए पक्ष की अगर बात करें तो एक तत्सम शब्द है, इसके तद्भव रूप की अगर बात करें तो पंख हो जाएगा। तो दोनों बातें आप लोग ध्यान रखेंगे। कल को आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि पंख एक आपका तद्भव रूप है, इसका तत्सम क्या होगा, तो पक्ष आपको बताना है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है बताइए। तो साथियों आप अपने परीक्षा की तैयारी कर रहे हो तो आपको मालूम होना चाहिए कि परीक्षा कैसे लिखा जाता है। तो परीक्षा में साथियों बड़ी ई की मात्रा आती है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। ऐसे नहीं लिखा जाएगा, ऐसे नहीं लिखा जाएगा जैसे ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है, इस प्रकार से लिखा जाएगा। उसके बाद देखिए साथियों अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। आंखों में धूल झोंकना ये एक मुहावरा है और इस मुहावरे का मतलब क्या होता है बताइए। तो धोखा खाना होता है मतलब, या धोखा देना होता है, या होली खेलना, या आंख में धूल डालना। तो मैं कह सकता हूं साथियों आंखों में धूल झोंकने का मतलब होता है धोखा देना, ठीक है ना। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी है, तो बिल्कुल सही हो जाता है। अब उसके बाद देखिए वाक्य में प्रयुक्त लोकोक्ति का उचित शाब्दिक अर्थ क्या होगा साथियों बताइए। यानी कि फ्रेश ब्लड का मतलब क्या होता है बताइए, ताजा खून, नया खून, स्वच्छ खून या साथियों साफ खून बताइए। चलिए तो यहां पर अगर बात करें साथियों राइट आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या हो सकता है। चलिए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर साथियों आपका क्या हो सकता है। देखिए फ्रेश ब्लड मतलब जिसके जो युवाओं को नए नए युवा का खून होता है तो उसको हम लोग कह सकते हैं नया खून है। तो कुल मिला के यहाँ पर अगर बात करें आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। उसके बाद देखिए रसाल शब्द का मतलब क्या होता है बताइए। देखिए आम को क्या कहा जाता है, आम को रसाल भी कहा जाता है और आम्र भी कहा जाता है। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए था तो बिल्कुल सही था। उसके बाद देखिए दिए गए विकल्पों में चीर शब्द का समानार्थी शब्द क्या होगा बताइए। तो चीर का मतलब साथियों आप सभी लोगों को मालूम होना चाहिए, चीर को हम लोग वस्त्र भी कहते हैं। जिनका भी आंसर यहाँ पर बी तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए रसाल फिर आ गया आम कहते हैं, चीर शब्द ये साथियों वस्त्र हो जाएगा। उर्वशी का रचनाकार कौन है बताइए। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए साथियों उर्वशी के रचनाकार कौन है, जयशंकर प्रसाद उर्वशी के रचनाकार है, जिनका भी आंसर यहाँ पर ए तो बिल्कुल करेक्ट है। पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है बताइए, तो ये कब की रचना है? ये आदि काल की रचना है। राइट आंसर आपको ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। निम्नलिखित में से रामधारी सिंह दिनकर की रचना कौन सी नहीं है बताइए। चलिए देखिए उर्वशी रामधारी सिंह दिनकर की है, कुरुक्षेत्र भी है, रश्मि रथी भी है, लेकिन मृगनयनी की अगर बात करें तो वृंदालाल वर्मा की है ये रचना, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए महादेवी वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था, उनकी कौन सी कृति के लिए साथियों? तो यामा कृति के लिए, ये आप लोग ध्यान रखेंगे, आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। उसके बाद देखिए आगे जी को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था बताइए। तो आगे की अगर बात करें साथियों, कितनी नावों में कितनी बार के लिए इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था, ये आपको मालूम होना चाहिए। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। चलिए तो अब साथियों यहाँ पर आपके सामने सामान्य ज्ञान के शुरू कर प्रश्न हो चुके हैं। तो उसके बाद साथियों अब देखिए, तो अब आपके सामने यहाँ पर साथियों सामान्य ज्ञान के प्रश्न शुरू हो चुके हैं। तो यहाँ पर साथियों जो सबसे टॉप लेवल के एकदम क्वेश्चंस है जीके जीएस के, वो यहाँ पर आप लोग देखेंगे। और इसमें से स्कोर आपका जो रहना चाहिए वो 38 क्वेश्चन मैं आपको करवाने वाला हूं साथियों सामान्य ज्ञान के, और इसमें से आपका स्कोर साथियों कम से कम 16 से 17 का तो रहना ही रहना चाहिए। अब उसके बाद देखिए जगन्नाथ मंदिर साथियों ये कहाँ पर है, तो ये ओडिशा में है। राइट आंसर आपका बी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए अजय पाल साथियों कौन थे, ये संस्थापक थे, तो कहाँ के थे, तो ये अजमेर के संस्थापक से साथियों, इनका नाम अजय पाल था। राइट आंसर जिनका सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए साथियों समरांगण सूत्रधार का विषय है, तो अगर बात करें साथियों ये स्थापत्य शास्त्र के विषय का सूत्रधार है, तो आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान में समवर्ती सूची किसके संविधान से ली गई है, बहुत आपके एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाता है। उसके बाद देखिए बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा प्रस्तावना में किस शब्द को नहीं जोड़ा गया है? देखिए धर्मनिरपेक्ष भी जोड़ा गया है, समाजवादी भी जोड़ा गया है, उसके अलावा एकता और अखंडता जैसे शब्द भी जोड़े गए हैं, लेकिन गुट निरपेक्ष शब्द नहीं जोड़ा गया है, नहीं जोड़ा गया है, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए हर्यक वंश के किस किस शासक को कुंडिक साथियों कहा जाता था बताइए। देखिए यहां पर अगर बात करें कुंडिक किसको कहा जाता था, तो ये आपको मालूम होना चाहिए आजात शत्रु को साथियों कुंडिक कहा जाता था। राइट आंसर जिनका ऑप्शन नंबर सी है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए उसके बाद देखिए साथियों हरिकेली नाटक के रचयिता की अगर बात करें तो कौन थे? चौहान शासक, चौहान शासक विग्रह राज चतुर्थ की अगर बात करते हैं साथियों बीसल देव, यानी कि बीसल देव भी इनको कहते हैं। तो कुल मिला के हरिकेली नाटक का रचयिता कौन थे साथियों, आप लोग ध्यान रखेंगे चौहान शासक विग्रह राज फोर थे। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है, क्या राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति कभी संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कर सकते हैं या कभी नहीं कर सकते? तो मैं कहूंगा साथियों कभी नहीं कर सकते हैं। राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। अब उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि भारत की संचित निधि से धन निर्गम पर किसका नियंत्रण है बताइए। चलिए तो यहाँ पर अगर बात करें साथियों, आप लोग ध्यान रखेंगे इस पर किसका नियंत्रण है, तो संसद का नियंत्रण है, यानी कि भारत की सन संचित निधि से धन निर्गम का किसका नियंत्रण है, तो संसद का नियंत्रण है। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। उसके बाद देखिए मंत्रिपरिषद में शामिल होते हैं, यानी कि मंत्रिपरिषद की जब हम बात करते हैं तो मंत्रिपरिषद में साथियों प्रधानमंत्री होते हैं और उसके अलावा उनके अन्य मंत्री होते हैं, राष्ट्रपति नहीं होते हैं। तो कुल मिला के आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर और पचहत्तर किन विषयों पर विचार करते हैं बताइए। तो ये देखिए जो अनुच्छेद चौहत्तर है, पचहत्तर है, ये मंत्रिपरिषद के बारे में बताता है। सही जवाब आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए सरकारिया कमीशन के द्वारा संस्तुति की गई अंतरराज्यीय परिषद का गठन संविधान की किस धारा के अंतर्गत किया गया है? तो किस धारा की अगर बात करते हैं साथियों यहाँ पर कि किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है, तो अनुच्छेद दो के अंतर्गत किया गया है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। अब उसके बाद देखिए राउरकेला इस्पात संयंत्र की स्थापना हुई थी, तो जो इसकी स्थापना हुई थी ये किस देश के सहयोग से हुई थी? तो आप लोग ध्यान रखेंगे जर्मनी देश के सहयोग से हुई थी राउरकेला इस्पात संयंत्र की स्थापना। अगले नंबर का प्रश्न है कि टुंड्रा वनस्पति का सर्वाधिक विस्तार पाया जाता है, तो इसका सबसे ज्यादा विस्तार जो पाया जाता है वो साथियों उत्तरी अमेरिका में पाया जाता है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन क्या आपकी स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा मरुस्थल दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है बताइए। तो कौन सा मरुस्थल साथियों जो कालाहारी मरुस्थल है ये दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, आप लोग ध्यान रखेंगे, आप लोग याद रखेंगे, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से किस देश में उसके कुल क्षेत्रफल का 30% से अधिक क्षेत्र राष्ट्रीय पार्क के अंतर्गत आता है। तो किसकी बात चल रही है साथियों? इजराइल की बात चल रही है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। राइट आंसर आपका ए के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित झीलों में से कौन विश्व की प्राचीनतम तथा सबसे गहरी झील है? तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि विश्व की प्राचीनतम झील तो बैकाल झील, सबसे गहरी झील तो बैकाल झील, दोनों बातों में ही आपको बैकाल झील ही बताना है। उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित देशों में देशों के नामों में से किसके नाम का मतलब होता है 40 कबीलों का देश बताइए। तो किर्गिस्तान की अगर बात करते हैं, किर्गिस्तान का मतलब यही होता है कि 40 कबीलों का देश। राइट आंसर आपका जाएगा बी के साथ। उसके बाद देखिए दूध गंगा नदी निम्नलिखित में से किसमें स्थित है, यानी कि कहां पर स्थित है? तो दूध गंगा नदी तो साथियों जम्मू कश्मीर में है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे, आप लोग याद रखेंगे। आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए एम्पियर मापने की इकाई है, यानी कि एम्पियर किसको मापने की इकाई है, एम्पियर के द्वारा क्या मापा जा सकता है, तो इसको द्वारा विद्युत धारा मापी जा सकती है। तो आप लोग ध्यान रखेंगे, राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। उसके बाद देखिए सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन है, क्यों क्यों कठिन है, इसका जवाब साथियों आपसे मारा मांगा जा रहा है। बर्फ सड़क से सख्त होती है, नहीं। सड़क बर्फ से सख्त होती है, ये जवाब नहीं हो सकता। जब हम अपने पैर से धक्का देते हैं तो बर्फ कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं करती, या बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है, बिल्कुल सही साथियों, बर्फ में घर्षण कम होता है सड़क की अपेक्षा। राइट आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए, अंतरिक्ष यात्री निर्वात में सीधे खड़े नहीं हो सकते हैं, क्यों खड़े नहीं हो सकते हैं? क्योंकि गुरुत्व नहीं है वहां पर, या वायुमंडल में श्यानता बल बहुत तीव्र होता है, सौर वायु ऊपर की ओर बल लगाती है, या वायुमंडलीय दबाव बहुत कम होता है। तो मैं कहूंगा साथियों देखिए, अंतरिक्ष में गुरुत्वाकर्षण बल नहीं होता, इसलिए वहां का यात्री निर्वात में सीधे खड़ा ही नहीं हो सकता है साथियों, कभी वो इधर जाएगा कभी वो उधर जाएगा। तो कुल मिला के आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए होता है, और जिनका आंसर यहाँ पर ए था तो बिल्कुल करेक्ट था भाई। प्रकाश विकिरणों की प्रकृति साथियों कैसी होती है? तो अगर आप लोग ध्यान रखेंगे कि तरंग एवं कण दोनों के समान होती है प्रकाश विकिरणों की प्रकृति। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि प्रोटॉन की खोज साथियों किसके द्वारा की गई थी? तो प्रोटॉन की खोज किसके द्वारा की गई थी? गोल्डस्टीन के द्वारा की गई थी। करेक्ट आंसर आपको ऑप्शन नंबर डी हो जाता है। न्यूट्रॉन की अगर बात करें तो न्यूट्रॉन की खोज किसके द्वारा की गई थी साथियों? न्यूट्रॉन की खोज चैडविक के द्वारा की गई थी। आपने अभी मैंने आपको बताया कि प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन के द्वारा और न्यूट्रॉन की खोज साथियों चैडविक के द्वारा। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है, बताइए अगर इलेक्ट्रॉन आपसे पूछा जाए तो जे जे थॉम्सन आपको बताना है। उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से कौन विस्फोटक नहीं है, बताइए। देखिए यहां पर अगर बात करते हैं साथियों जो नाइट्रोक्लोरोफॉर्म है ये ऑप्शन में आएगा, और अगर ये क्वेश्चन आएगा तो नाइट्रोक्लोरोफॉर्म साथियों ये विस्फोटक नहीं है, नहीं है तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए नीले रंग के क्रिस्टल बनते हैं, तो किससे बनते हैं साथियों? आप लोग ध्यान रखेंगे कॉपर सल्फेट से नीले रंग के क्रिस्टल बनते हैं। उसके बाद देखिए फोटोग्राफी में स्थायीकर के रूप में प्रयुक्त होने वाला रसायन कौन सा है, बताइए। तो आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों कि सोडियम थायोसल्फेट की अगर बात करें तो ये फोटोग्राफी में स्थायीकर के रूप में प्रयुक्त होने वाला रसायन है। उसके बाद देखिए अति मुलायम खनिज टाल्क सोप स्टोन ये है। तो अगर बात करें साथियों तो क्या है, तो अगर आप लोग ध्यान रखेंगे कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका जो होगा वो किस ऑप्शन के साथ जाएगा, मैग्नीशियम सिलिकेट के साथ जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, मानव रोगों पर प्रथम आलेख इनमें से किसका था? तो किसका था साथियों? हिप्पोक्रेटस का था। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु से होता है? तो अगर बात करें साथियों जो तपेदिक होता है जीवाणु से होता है, राइट आंसर आपका ए के साथ जाएगा। विषाणु वृद्धि करता है साथियों, तो विषाणु की अगर बात करें वृद्धि करता है जीवित कोशिका में, ये वृद्धि करता है, सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर किसके साथ जाएगा साथियों? ऑप्शन नंबर किसके साथ जाएगा? बी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है, यहाँ पर अगर बात करें साथियों आपसे पूछा जा रहा है कि मानव शरीर में किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? तो साथियों किसकी जो हड्डी होती है वो सबसे लंबी होती है? अगर बात करें साथियों यहाँ पर अगर बात करें, देखिए जांघ की हड्डी होती है, अरु भी इसको कहते हैं, ठीक है ना, अरु भी इसको कहा जाता है, ये सबसे लंबी कही जाती है। जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति साथियों कौन है? अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो आप लोग ध्यान रखेंगे एमरसन नांगावा की अगर बात करें तो ये जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति हैं। उसके बाद देखिए विश्व की पहली वैदिक घड़ी का उद्घाटन 29 फरवरी 2024 को कहां पर साथियों किया गया था? तो कहां पर किया गया था ये क्वेश्चन अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो उज्जैन आपको बताना है। क्या आपको बताना है साथियों? उज्जैन आपको बताना है। उसके बाद देखिए I N S Khanderi ये क्या है? तो ये साथियों एक पनडुब्बी का नाम है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है। उसके बाद देखिए विश्व अस्थमा दिवस साथियों ये कब मनाया जाता है? तो 2 मई को विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता है। सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए इमैनुअल मैक्रोन ये कौन है बताइए। तो ये फ्रांस के राष्ट्रपति हैं। ये कहाँ के राष्ट्रपति हैं साथियों? इमैनुअल मैक्रोन ये फ्रांस के राष्ट्रपति हैं। सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। तो अब आपके सामने यहाँ पर साथियों रीजनिंग के क्वेश्चन शुरू हो चुके हैं। तो रीजनिंग का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है साथियों, नंबर सीरीज वाला ये प्रश्न है। देखिए जैसे कि यहाँ पर 8 से 80 हो गया है, वैसे ही 80 से 880 हो गया है। तो यहाँ पर साथियों 880 से कौन सा नंबर आ सकता है और फिर उसके बाद साथियों 1,37,280 आना चाहिए। देखिए कभी भी साथियों आप नंबर सीरीज वाला क्वेश्चन देखें और आप देखें गैप बहुत ज़्यादा ज़्यादा हो रहा है एकदम से साथियों, बहुत ज़्यादा ज़्यादा गैप जब होता है तो वहां पर क्या लगता है, वहां पर साथियों गुणा होती है। क्या होती है साथियों? वहां पर गुणा होती है। ये बात आपको हमेशा ध्यान रखनी है। तो अब साथियों इसमें गुणा हुई है, यानी कि 8 से 80 कैसे हुआ है, तो सिंपल सी बात है 10 की गुणा करा दोगे 8 में तो 80 आ जाएगा। यहाँ पर अगर बात करते हैं साथियों, देखिए 80 की अगर आप 11 से गुणा करा देंगे तो भाई 8 की 11 से गुणा गुणा कराएंगे तो 88 आएगा और 0 का 0 लग जाएगा। तो अब यहाँ पर 10 की गुणा हुई है, यहाँ पर 11 की गुणा हुई है, तो जाहिर सी बात साथियों यहाँ पर 12 की गुणा होगी। तो एक बार 88 में आप साथियों 12 की गुणा कराकर देख लो क्या आता है। देखिए आठ दूना सोलह हो जाएगा, आठ दूना सोलह और एक सत्रह हो जाएगा साथियों। यहाँ पर भी आपका अट्ठासी आ जाएगा, छः आ जाएगा, पाँच आ जाएगा और साथियों यहाँ पर आपका दस आ जाएगा। यानी कि वैसे तो इस प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर क्या नंबर आना चाहिए, एक हज़ार छप्पन आना चाहिए और ये जो जीरो था वो लग जाएगा। क्या ये ऑप्शन में साथियों नंबर लिखा हुआ है? तो बिल्कुल लिखा हुआ है। क्या उत्तर होगा? लेकिन अभी एक सेकेंड और रुक जाइए। अब देखिए यहाँ पर 10 की गुणा हुई, यहाँ पर 11 की गुणा हुई, यहाँ पर 12 की गुणा हुई, तो यहाँ पर इस वाले नंबर में साथियों अगर 13 की गुणा करते हैं और ये वाला नंबर मिल जाता है तो ये श्योरिटी के साथ कहा जा सकता है कि यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो साथियों एक बार करा लीजिए, ठीक है, एक बार करा लीजिए इसकी तेरह से गुणा आप लोग यहाँ पर करा के देख लीजिए, छह तिया अट्ठारह हो जाएगा, पाँच तिया पंद्रह और एक सोलह हो जाएगा, पूरा सोलह आ जाएगा, तीन एकम तीन आ जाएगा। और यहाँ पर अगर बात करें तो साथियों छः पाँच जीरो एक आ जाएगा। अब अगर बात करें आठ आ गया साथियों, बारह का दो आ गया, यहाँ पर सात आ गया, तीन आ गया, एक आ गया, तो बिल्कुल साथियों और जीरो लगा था तो जीरो लगा दिया, तो एक लाख सैंतीस हजार दो सौ अस्सी ही आ रहा है। तो कुल मिला के ये आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है और जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए दी गई प्रश्न आकृति में दिखाए अनुसार देखिए कागज को मोड़ना है आपको और काटना है और खोलने के बाद आपको बताना है कि कैसी चित्र आकृति आपको साथियों नजर आएगी। देखिए मैं आपको जूम कर देता हूं इसके लिए, आपके लिए इसको जूम कर दिया मैंने। देखिए अब मान लीजिए साथियों क्या है, ये एक गोल आपका पास कागज है, कागज का टुकड़ा एक गोल है। आपने सबसे पहले साथियों इसको क्या किया, इसको यहां से मोड़ा, यानी कि ये वाला जो पार्ट था वो इसके ऊपर आ गया, आ गया ना। अब आपने साथियों इसको इस तरफ से मोड़ा, यानी कि ये वाला पार्ट जो था वो इसके ऊपर आ गया, ठीक है। अब आपके पास जो पार्ट बचा है वो इस टाइप से पार्ट बचा, लेकिन आपने क्या किया, आपने उसको बीच से इतना कैंची से कट कर दिया और ये, ये टुकड़ा निकाला वो अलग फेंक दिया आपने। तो अब जब आप कागज साथियों खोलो खोलोगे तो कैसे क्या होगा ये आपसे पूछा जा रहा है। देखिए सबसे पहले यहां पर अगर बात करें तो ये वाला पार्ट जब आप खोलोगे तो ये वाला पार्ट आ जाएगा, और जब ये वाला पार्ट आएगा ना तो ये वाला भी साथियों ऐसे थोड़ा सा कटा हुआ पार्ट होगा, ठीक है ना। अब अगर बात करते हैं साथियों, आप जब ये वाला पार्ट खोलोगे, जब ये वाला आप पार्ट खोलोगे तो यहाँ पर भी थोड़ा सा कट आएगा और यहाँ पर भी साथियों थोड़ा सा कट आएगा। जब आप ये वाला पार्ट इधर के लिए खोलोगे तो यहाँ पर एक कट आएगा छोटा सा, और अगर बात करते हैं ना साथियों, देखिए यहाँ पर भी एक छोटा सा कट आएगा, और ये वाला कट किया था तो इस वजह से यहाँ पर भी एक कट आएगा और यहाँ पर भी एक कट आएगा। तो ऐसा साथियों आपको कहाँ पर नजर आ रहा है, ऐसा तो सिर्फ और सिर्फ आपको ऑप्शन नंबर ए में नजर आ रहा है। तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए दिए गए विकल्पों में से उस शब्द को चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है। तो कन्वर्जेशन यहाँ पर शब्द लिखा हुआ है, देखे थे ये बनाया जा सकता है या नहीं बनाया जा सकता है। देखिए टी आई ओ एन तो आपको यहाँ पर मिल गया, टी आई ओ एन। अब एन ए ढूंढ लीजिए, एन ये हो गया, ए ये हो गया, बन सकता है ये वाला। तो वर्जन की अगर बात करें साथियों, देखिए एस ये हो गया आपका, आई ये हो गया, ओ ये हो गया, एन हो गया, यानी कि ये पूरा पूरा आपको मिल गया। अब वी ई आर और ढूंढ लीजिए, वी ई आर साथियों ये हो गया, यानी कि ये वाला भी साथियों बन सकता है। अब उसके बाद ऑप्शन नंबर सी वाले को अगर देखें, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, टी आई ओ एन लिखा हुआ है, तो टी आई ओ एन यहाँ पर आपको मिल गया। एस टी ए और ढूंढ लीजिए, तो एस ये हो गया साथियों, टी किधर गया, टी किधर गया, टी नहीं है साथ। देखिए यहाँ पर दो बार टी आया है ना, लेकिन यहाँ पर एक बार टी आया है, इसलिए मैं कह सकता हूँ कि ये ऑप्शन नंबर सी वाला शब्द इसके लेटरों की मदद से नहीं बनाया जा सकता, नहीं बनाया जा सकता। तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। लुप्त संख्या को ज्ञात कीजिए, इसको भी साथियों मैं जूम कर दिया, ये लीजिए।
अब जब मैंने यहाँ पर जूम कर दिया तो आपको ये दिख रहा होगा साथियों पाँच है, चार है, बीस है, नौ है, तीन है, आठ है, चौबीस है, ग्यारह है, नौ है, चार है, प्रश्नवाचक चिन्ह और तेरह है। यानी कि आपको बताना है साथियों, जैसे कि ये यहाँ पर नंबर आया है इन सब की कैलकुलेट करके, यहाँ पर ये जो नंबर आया है इनको कैलकुलेट करके, तो यहाँ पर कौन सा नंबर आएगा इनको कैलकुलेट करके, इतनी सी बात आपसे पूछी जा रही है। देखिए एक चीज अगर बात करें ना, तो अगर हम साथियों देखो इन दोनों को अगर जोड़ देते हैं तो हमें ये वाला नंबर मिल रहा है, इन दोनों को अगर हम जोड़ देते हैं तो हमें ये वाला नंबर मिल रहा है, इन दोनों को अगर हम जोड़ देते हैं तो ये वाला नंबर मिल रहा है। अगर यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह लिखा होता तो, तो हम बता देते कि भाई यहाँ पर तेरह आएगा, लेकिन ये बीस कैसे आया है। देखिए नौ चौक आपका छत्तीस हो जाए, नौ पंजे पैंतालीस हो जाए, क्या करे, ऐसा करो पाँच की चार से गुणा कराओ तो बीस आ रहा है। उसी प्रकार के आठ तिया कितना होता है, चौबीस होता है तो बिल्कुल होता है। नौ चौक कितना होता है साथियों, छत्तीस होता है, तो कुल मिलाकर यहाँ पर छत्तीस आ जाएगा। और देखना पड़ेगा छत्तीस के ऑप्शन में है तो बिल्कुल साथियों ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर डी वाले में है, तो यही आपका बिल्कुल सही और सटीक जवाब हो जाता है भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या हो सकता है। देखिए यदि बीते कल से पहले वाला दिन रविवार था तो आने वाले कल से अगले दिन से तीसरा दिन कौन सा होगा। देखिए आपके एग्जाम में साथियों इस टाइप का क्वेश्चन आता है, यूपी पुलिस में ऐसा क्वेश्चन आता है साथियों। देखिए तो आप क्या करेंगे साथियों, आप सबसे पहले तो आज इसको मान लेंगे। देखिए मैं साथ में आपको समझाता रहता हूं ना, तभी मुझे सवालों को करने में थोड़ा सा समय लग जाता है, एक मिनट पचास सेकंड या डेढ़ मिनट, दो मिनट या तीन मिनट कभी भी लग जाता है। लेकिन जब इसको अगर मैं बहुत तेज़ी के साथ करूँ ना तो हर एक सवाल एवरेज की अगर बात करते हैं साथियों एक मिनट से कम मिनट में बहुत आराम से हो जाए। और अगर बहुत आसान सा सवाल है तो पैंतालीस से पचपन सेकंड आप उसके लिए बहुत हो जाएंगे। देखिए जैसे कि यदि बीते कल से पहले, तो ये तो आज हो गया, और बीता कल क्या हो जाएगा, बीता कल आपका ये हो जाएगा, बीते कल से पहले वाला दिन यानी कि परसों की बात चल रही है, और कहा जा रहा है कि बीते वाले कल से पहले वाला दिन रविवार था, यानी कि परसों साथियों रविवार था। अब सिंपल सी बात है, जब परसों रविवार था तो कल कौन सा दिन था साथियों, सोमवार था, और आज कौन सा दिन है साथियों, मंगलवार है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। उसके बाद देखिए तो आने वाले कल से, यानी कि इसकी बात कर रहा है, आने वाले कल से, आने वाले कल से अगले दिन से, ये अगला दिन हो गया। अब हम क्या लिखे परसों यहाँ पर, अगले दिन से तीन दिन, अगले दिन से तीन दिन, तीसरा दिन, अगले दिन से तीसरा दिन, यानी कि एक दो तीन, ये तीसरा दिन हो गया। कौन से दिन होगा, यानी कि ये आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर कौन सा दिन आएगा। देखिए आज मंगल है तो कल क्या होगा साथियों, बुधवार होगा, उसके बाद साथियों गुरुवार होगा, उसके बाद साथियों शुक्रवार होगा, फिर आपका साथियों शनिवार होगा, ठीक है ना, और फिर आपका क्या हो जाएगा, रविवार हो जाएगा। तो कुल मिला के अगर बात करें जो पूछा जा रहा है कि कौन सा दिन होगा, तो मैं कह सकता हूं रविवार होगा। इसलिए सही जवाब आपका अगर है ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि एक बस बिंदु ए से चलना 20 किलोमीटर दक्षिण की ओर जाती है। चलिए तो मान लीजिए एक बस है, बिंदु ए से चलती है और ये चलकर 20 किलोमीटर दक्षिण की ओर जाती है, तो ये दक्षिण की ओर साथियों 20 किलोमीटर चल दी, चलिए कोई दिक्कत नहीं। फिर अपने दाईं मुड़ती है, अब इसका मुंह दक्षिण की तरफ है तो इसका दायां किधर होगा, इधर की तरफ होगा। दाएं घूमकर 25 चलती है तो साथियों ये 25 चल दी, चलिए। फिर दाएं घूमती है और 20 चलती है, तो दाएं घूमती है 20 चल दी तो ये 20 चला दी, चलिए 20 चल गई। उसके बाद कहा गया है कि इसके बाद वह अपने पूरब दिशा में 5 किलोमीटर चलती हैं, पूरब दिशा में साथियों 5 किलोमीटर हमने चला दिया। अब बिंदु बी पर पहुंच जाती हैं, तो बिंदु बी पर अब ये पहुंच गई हैं। कह रहे हैं कि बस प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर थी, यानी कि प्रारंभिक बिंदु तो ये थी और अभी ये है। देखिए ये 5 चली हैं और ये कुल मिला के 25 किलोमीटर लंबाई है, तो 5 चल चुकी है, जाहिर सी बात है ये कितनी लंबाई होगी, ये साथियों 20 किलोमीटर ही तो लंबाई बची होगी, तो इसलिए 20 किलोमीटर आपके इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर है, तो बिल्कुल सही है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि यदि अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश के अक्षरों को विपरीत क्रम में लिखा जाता है तो दाएं से पंद्रहवां अक्षर कौन सा होगा। देखिए अगर मैं आपको समझाऊं साथियों, ए से ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, उसके बाद साथियों ये हो गया, वाई हो गया और जेड हो गया। इसमें कुल मिला के कितने लेटर होते हैं, इसमें कुल मिला के साथियों आपके 26 लेटर होते हैं। अब जैसे कि मान सकते हैं जो 13 शुरू के लेटर होते हैं और 13 अंत के लेटर होते हैं, ये जो 13 शुरू के लेटर होते हैं इसको कहा जाता है प्रथम अर्धांश, और जो जो अंत के 13 लेटर होते हैं इसको कहा जाता है कि द्वितीय अर्धांश, ठीक है ना, या अंत वाला अर्धांश भी कह सकते हैं। तो ये प्रथम अर्धांश क्या लिखा हुआ, इतनी बात आप समझ गए। तो अंग्रेजी वर्णमाला के प्रथम अर्धांश के अक्षरों को विपरीत क्रम में लिखने की बात चल रही है, यानी कि देखिए ए से लेकर एन तक जो होता है ना ये प्रथम अर्धांश होता है, और उसके बाद साथियों ओ से लेकर जेड तक ये द्वितीय अर्धांश होता है। यहाँ पर कहा जाए, सॉरी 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 जेड तक थोड़ी ना, एन तक थोड़ी ना, क्योंकि तेरह लेटर होते हैं तो, तो यहाँ पर एम बनेगा, बिल्कुल एम बनेगा, गलती हो जाती है कभी कभी। उसके बाद साथियों एन से लेकर जेड तक आपका द्वितीय अर्धांश बनेगा। तो यहाँ पर ये जो साथियों कहा जा रहा है आपसे कि प्रथम अर्धांश के अक्षरों को विपरीत क्रम में लिखो, यानी कि पहले यहाँ पर एम आएगा, उसके बाद साथियों यहाँ पर एल आएगा, फिर के आएगा, ठीक है ना, और फिर आपका जे आएगा, फिर आई आएगा, फिर एच आएगा, फिर जी आएगा, इस टाइप से कहने को यहाँ पर बात चल रही है। उसके बाद साथियों फिर एफ आएगा, फिर ई आएगा, फिर डी आएगा, फिर सी आएगा, फिर बी आएगा, फिर ए आएगा। यही तो कह रहा है कि विपरीत, विपरीत क्रम में लिखो, तो विपरीत क्रम में लिख दिया, ठीक है। अब उसके बाद जो बचा है ना, अरे भाई जो एम के बाद बचा है उसको भी एक तरीके से लिख लो, तो एन हो गया, ठीक है, एन हो गया, उसके बाद साथियों ओ हो गया, P Q R S T, उसके बाद U V W X Y Z, ये जो है ना ये पार्ट ये आगे है, आगे जगह नहीं, इस वजह से मैंने इसको नीचे लिख दिया। अब यहाँ पर कहा यह जा रहा है कि दो दाएं से, दायां भैया किधर होता है, दायां इधर होता है, ये वाला दायां होता है, तो दाएं दाएं से पंद्रहवां अक्षर कौन सा होगा, ये कुल मिला के साथियों आपसे यहाँ पर जो है वो पूछा जा रहा है बस। तो पंद्रहवां अक्षर देख लीजिए इधर से, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रहवां अक्षर साथियों कौन सा निकला, लेटर बी निकला, तो आपका यही बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। और जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है तो बिल्कुल सही है। ये तो सरल सा था, आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि दाएं से पंद्रहवें अक्षर के बाएं पांचवा अक्षर कौन सा है, तो यहां तक पहुंच गए, ठीक है ना, पंद्रहवें अक्षर तक पहुंच गए। अब इसका बायां किधर होगा, अब इसका बायां इधर होगा, तो बायां पांचवा अक्षर क्या हो जाएगा साथियों, एक दो तीन चार पाँच ये हो जाएगा। या कह सकते थे पंद्रहवें अक्षर के, अरे भाई दाएं से पंद्रहवें अक्षर के दाएं तीसरा अक्षर कौन सा होगा, तो एक दो तीन ये वाला हो जाएगा। तो ये सारे पॉइंट आप लोग साथियों ध्यान रखेंगे। चलिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न देखिए, यदि प्लस गुणा के लिए, भाग के लिए, जोड़ के लिए, यहाँ पर साथियों टाइपिंग थोड़ी सी सही नहीं हो पाई है, मैं यहाँ पर आपके लिए लिख देता हूँ। जैसे कि अगर बात करते हैं साथियों प्लस की मतलब क्या है, यानी कि प्लस जहां पर होगा वहां पर आप क्या लगाएंगे, गुणा लगाएंगे, यानी कि प्लस जो है ना वो गुणा के लिए हो गया। माइनस की अगर बात करें, माइनस आपको साथियों जहां पर दिखेगा वहां पर आप भाग लिखेंगे, और अगर बात करते हैं साथियों आपको जहां पर गुणा दिखेगा वहां पर साथियों गुणा का मतलब क्या हो जाएगा, जोड़ हो जाएगा, और भाग जो है ना वो घटाने के लिए हो जाएगा, ठीक है ना। भाग का निशान जहां पर दिखेगा वो आपको घटाने का निशान लगा देना है। तो सबसे पहले साथियों हम लोग नीचे से चलेंगे और देखते हैं आंसर आपका क्या आ सकता है, जिसके बारह पाँच और ये माइनस होगा मेरे हिसाब से, बारह पाँच चार है ना, तो बारह लिख लिया साथियों, पाँच लिख लिया, चार लिख लिया, और साथियों बारह पाँच चार हो गया, फिर पाँच हो गया आपका, और फिर चार हो गया। तो इसको कैलकुलेट करके क्या आना चाहिए साथियों, बाईस आना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर भाग है ना, तो भाग नहीं लिखेंगे, भाग का मतलब माइनस है तो माइनस हमने लिख दिया। उसके बाद साथियों माइनस है, माइनस का मतलब भाग है तो यहाँ पर हमने भाग लिख दिया। गुणा का मतलब क्या है साथियों, प्लस है तो यहाँ पर हम प्लस लिख देंगे, और प्लस का मतलब क्या है, गुणा है तो गुणा लिख देंगे। यानी कि इसको कैलकुलेट करके आपको क्या लाना है, अगर बाईस आ जाता है ये वाला नंबर तो यही आपका राइट आंसर होगा, बाईस नहीं आएगा तो ये आपका आंसर नहीं हो पाएगा। देखिए बारह माइनस पाँच भाग चार प्लस, ठीक है, पाँच चौक बीस हो जाएगा। तो कुल मिला के ये तो एक तरीके से सही तरीके से हो ही नहीं पाएगा यहाँ पर, ठीक है। बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस में से चार जाएगा, पॉइंट में आंसर आएगा। तो कुल मिला के ये आपका नहीं सही बैठ पाएगा। अब नहीं सही बैठ पाएगा तो ऑप्शन नंबर सी वाले को हम एक बार चेक कर लेते हैं। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा सी वाले की में भी नंबर यही है, सिर्फ चिन्ह चेंज करे गए हैं, और इसको कैलकुलेट करके आपका सोलह आना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर प्लस लिखा है ना, तो प्लस का मतलब गुणा होता है तो साथियों गुणा आ जाएगा। माइनस लिखा है, माइनस का मतलब भाग होता है तो यहाँ पर भाग आ जाएगा। गुणा लिखा हुआ, गुणा का मतलब प्लस होता है तो यहाँ पर प्लस आ जाएगा, और भाग लिखा है, भाग का मतलब माइनस होता है तो यहाँ पर माइनस आ जाएगा। यानी कि अब आपको इसको कैलकुलेट करके साथियों क्या लाना होगा, सोलह लाना होगा। देखिए यहाँ पर अगर बात करें बारह गुणा पाँच भाग चार आ जाएगा और प्लस पाँच में से चार जाएगा साथियों एक बचेगा। अब देखिए चार तीन आपका क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा, तीन पंजे कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, प्लस एक हो जाएगा। उसके बाद बराबर सोलह लाना है, यानी कि सोलह तो आ गया, यानी कि सोलह बटा सोलह आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा, और ये सही हो जाएगा तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता। भाई बहुत बढ़िया वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए साथियों, एल ए सी के को तीन सौ छियानवे लिखा जाता है, तो बी ए सी के को क्या लिखा जाएगा? देखिए यहाँ पर अगर लेटर पोजीशन की बात करते हैं तो एल बारह पर आता है, ए एक पर आता है, सी तीन पर आता है और के ग्यारह पर आता है। अब देखिए तीन सौ छियानवे यहाँ पर लिखा है, इसको अगर जोड़े तो बारह तेरह हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, सोलह सत्ताईस। अगर लगभग यहाँ पर कम नंबर लिखा होता, लगभग अगर सत्ताईस नंबर लिखा होता तो, तो हम इन सभी नंबरों को आपस में जोड़ देते। लेकिन अगर कभी भी आप देखो साथियों कुछ लेटर हैं और उसके बाद में एक बड़ा सा नंबर आया है तो जाहिर सी बात कही जाएगी कि इन दोनों में, इन चारों में आपस में प्लस प्लस नहीं बल्कि गुणा गुणा हो सकता है। तो इनको साथियों एक बार गुणा गुणा करके देखिए, यानी कि बारह एकम बारह हो जाएगा, बारह तीन छत्तीस हो जाएगा और छत्तीस से साथियों ग्यारह की गुणा करेंगे तो कितना आएगा आप लोग साथियों देख लीजिए, तीन सौ यहाँ पर छियानवे आ जाएगा। बिल्कुल साथियों, यानी कि इन सबसे तीन सौ छियानवे तो हम ले आए हैं। तो अब बी ए सी के से कौन सा नंबर आ पाएगा बताइए। देखिए बी होता है दो पर, ए होता है एक पर और सी होता है तीन पर और के होता है ग्यारह पर। तो कुल मिला के इसकी भी हमें आपस में गुणा गुणा करना पड़ेगी। तीन एकम तीन, ठीक है, सॉरी दो एकम दो और दो के दो से तीन की कराओगे छः आ जाएगा, छः की ग्यारह से कराओगे तो कुल मिला के छियासठ यहाँ पर आ जाएगा। और जब छियासठ आ जाएगा तो यही आपके इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। देखिए छह परिवार है, A B C D E F है, एक कतार में बने घरों में रहते। तो साथियों मान लेते एक कतार है, एक दो तीन चार पाँच छः, छह लोग हैं, छह परिवार हैं। अब इसमें साथियों कहा जा रहा है कि बी के पड़ोसी जो है ना एफ और डी है, मतलब बी बीच में है, एक तरफ साथियों एक तरफ क्या हो जाएगा, मान लीजिए बी यहाँ पर है, एक तरफ क्या हो जाएगा साथियों एफ हो जाएगा और एक तरफ क्या हो जाएगा यहाँ पर डी लिखा हुआ, एक तरफ डी हो जाएगा। इसका मतलब यही तो हुआ ना कि बी के पड़ोसी एफ और डी है। चलिए उसके बाद साथियों क्या लिखा है कि ई के पड़ोसी ए और सी है, तो ई ना आया है ना ए आया है यहाँ पर ना सी आया, तो इसको स्किप कर दीजिए। उसके बाद लिखा है कि ए जो है ना ए ये एफ या डी के बगल में नहीं, यानी कि ए जो है ये डी और एफ के बगल में नहीं है। तो कुल मिला के अगर साथियों बात करते हैं कि ना तो कहीं यहाँ पर होगा और ना यहाँ पर होगा ए, तो ए को हम साथियों यहाँ पर ऐसा करते हैं मान लेते हैं, ठीक है, यहाँ पर हमने मान लिया, यानी कि ए एफ या डी का बगल में नहीं है। चलिए कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद लिखा है सी जो है ना सी ये डी के बगल में नहीं है, यानी कि सी डी के बगल में नहीं, यानी कि सी यहाँ कहीं भी नहीं आ सकता। तो सी को अगर बात कर ले साथियों यहाँ पर मान ले। अब अच्छा एक चीज़ यहाँ पर लिखी थी कि ई के पड़ोसी हैं ए और सी, तो ई का ही पड़ोसी हमने बना दिया ए और सी को कुल मिला के। तो पूछा जा रहा है कि एफ के बगल, एफ के बगल के पड़ोसी कौन है, तो एफ है यहाँ पर, एफ का बगल का पड़ोसी एक तो सी हो जाएगा और एक साथियों बी हो जाएगा। तो सी बी कहाँ पर लिखा हुआ है या बी सी कहाँ पर लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है। तो यही आपका बिल्कुल सही और सटीक जवाब हो जाता भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। तो अब उसके बाद देखिए साथियों मैथ के यहाँ पर क्वेश्चंस आपके शुरू हो चुके हैं। मैथ का पहले नंबर का साथियों सवाल है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या होगा। ऐसे लंब पिरामिड की ऊंचाई बताइए कि जिसके तल का क्षेत्रफल तो 30 मीटर हो और उसका आयतन कितना हो, 500 मीटर हो। देखिए लंब के अगर बात करें, ऐसे लंब पिरामिड, पिरामिड की ऊंचाई आपसे पूछी जा रही है, यानी कि पिरामिड की हाइट आपसे पूछी जा रही है। अब अगर बात करते हैं साथियों, देखिए एक सूत्र होता है, मैं आपको बता देता हूं, पिरामिड का आयतन क्या एक सूत्र होता है, आप लोग ध्यान रखेंगे क्या होता है साथियों, पिरामिड का, पिरामिड का आयतन का एक सूत्र होता है। उस सूत्र के जरिए से आप इस सवाल का बहुत आराम से जवाब दे देंगे। एक बटे तीन, एक बटे तीन हो जाएगा और साथियों तल का क्षेत्रफल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, तल का क्षेत्रफल हो जाएगा और गुणा क्या हो जाएगा साथियों, ऊंचाई हो जाएगा। अच्छा ऊंचाई ही आपसे पूछी जा रही है, ठीक है ना, ऊंचाई ही आपसे पूछी है। अच्छा पिरामिड का आयतन तो दे रखा है, पिरामिड का आयतन कितना है साथियों, 500 है, तो 500 है साथियों पिरामिड का आयतन बराबर एक बटे तीन है, तो एक बटे तीन लिख लिया। तल का क्षेत्रफल कितना है, तल का क्षेत्रफल 30 मीटर है, तो साथियों 30 मीटर हो गया। अब गुणा क्या हो गई, गुणा साथियों ऊंचाई बची और ऊंचाई ही आपसे कुल मिला के पूछी जा रही है। देखिए इस 3 से ये आपका 30 कैंसिल हो जाएगा, 10 आ जाएगा। अब ये इस एक जीरो से ये एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, यानी कि ऊंचाई आपके सामने जो आती है साथियों वो कितनी आती है, वो 50 मीटर की आती है। इसलिए सही जवाब आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चौसठ सौ का दो वर्ष का साढ़े सात प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज कितने रुपए होगा। देखिए आपसे कुल मिला के क्या पूछा जा रहा है, आपसे साथियों चक्रवृद्धि ब्याज पूछा जा रहा है। तो चक्रवृद्धि ब्याज को साथियों एक तरीके से हम सी आई भी लिख सकते हैं, ठीक है ना, सी आई भी लिख सकते हैं। यहाँ पर अगर बात करते हैं साथियों, एक सूत्र होता है कि सी आई बराबर पी, सी आई बराबर पी वन प्लस are बटे हंड्रेड बटे हंड्रेड की पावर साथियों टी और माइनस यहाँ पर बना। अगर यहाँ पर ए आएगा तो, तो यहाँ पर माइनस वन नहीं आएगा, लेकिन अगर चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करेंगे तो माइनस वन आएगा और मिश्रधन ज्ञात करने पर माइनस वन नहीं आएगा, इतना सिर्फ डिफरेंस है। अब अगर बात करें साथियों सी आई आपसे पूछा जा रहा है, अच्छा पी कितना दे रखा है, चौसठ सौ दे रखा है, तो पी चौसठ सौ हो गया। उसके बाद वन प्लस are कितना दे रखा है साथियों, साढ़े सात प्रतिशत दे रखा है, यानी कि सात दूना चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह बटे दो प्रतिशत साथियों यहाँ पर are they रखा है। तो पंद्रह ऊपर आ जाएगा, नीचे दो आ जाएगा और नीचे सौ लगेगा ना, तो साथियों दो की सौ से गुणा होगी तो दो सौ आ जाएगा। ऊपर टी कितना दे रखा है, दो वर्ष दे रखा है और माइनस यहाँ पर वन आ जाएगा। इतनी बात आपको समझ में आ जाना चाहिए। अब देखिए पांच तीन आपका हो जाएगा पंद्रह और पांच चौक आपका हो जाएगा बीस, ठीक है। उसके बाद देखिए सी बराबर साथियों यहाँ पर कितना आ जाएगा, चौसठ सौ आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए साथियों चालीस कम एकम चालीस और चालीस और एक कितना हो जाएगा, चालीस और तीन तैतालीस बटे क्या हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। इतनी बात आपको साथियों क्लियर हो गई होगी। स्क्वायर था स्क्वायर आ जाएगा। अब उसके बाद अगर बात करें साथियों सी आई बराबर कितना हो जाएगा, चौसठ सौ हो जाएगा गुणा। अब अगर बात करते हैं साथियों देखिए तैतालीस का स्क्वायर कितना होता है और चालीस का स्क्वायर कितना होता है? तो तैतालीस का स्क्वायर कितना होता है साथियों? अट्ठारह सौ उनचास, अट्ठारह सौ उनचास आ गया आपका, अट्ठारह सौ उनचास आ गया। उसके बाद साथियों क्या आ जाएगा? यहाँ पर आपका सोलह सौ आ जाएगा और माइनस वन आ जाएगा। अब यहाँ पर अगर बात करें इस सोलह सौ की गुणा इससे हो जाएगी, तो अब देखिए साथियों चौंसठ सौ यहाँ पर हमने लिखा गुणा चौंसठ सौ लिखा और अट्ठारह सौ उनचास माइनस सोलह सौ बटे सोलह सौ हो जाएगा। तो जब अट्ठारह सौ उनचास में से सोलह सौ जाएगा साथियों तो कितना आपके पास बचेगा? आपके पास सिर्फ और सिर्फ दो सौ उनचास बचेगा और भाग क्या आ जाएगा? सोलह सौ आ जाएगा। ये सब किसके बराबर है? ये सी आई के बराबर है। इसको कैलकुलेट कर लो, आंसर आपका आपका निकल जाएगा। तो जीरो से जीरो कट गए, सोलह एकम सोलह, सोलह चौक आपके चौंसठ हो जाएंगे। तो बस आपको दो सौ उनचास की गुणा कराना है साथियों चार से और आपका चक्रवृद्धि ब्याज आपके सामने। तो चार नियम आपका साथियों छत्तीस हो जाएगा, चार चौक सोलह और तीन उन्नीस हो जाएगा, चार दूना आठ और एक साथियों नौ हो जाएंगे, यानी कि नौ सौ छियानवे आपका क्या निकलेगा? चक्रवृद्धि ब्याज निकलेगा। और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए लिखा हुआ है तिरसठ प्रति किलोग्राम वाली चाय नब्बे प्रति किलोग्राम वाली चाय के साथ किस अनुपात में मिलाई जाए ताकि मिश्रण का कुल मूल्य जो है ना वो बहत्तर प्रति किलोग्राम वाले हो जाए कुल मिला के। देखिए एक बताया गया है ये प्रति किलोग्राम, तो हमने ये प्रति किलोग्राम लिख लिया। उसके बाद दूसरा बताया गया है कि नब्बे रुपये प्रति किलोग्राम है चाय, मतलब एक तिरसठ रुपये प्रति किलो है और एक नब्बे रुपये प्रति किलो है, और कह रहे हैं कि इनको किस अनुपात में मिलाए कि इनका जो मूल्य हो जाए वो बहत्तर रुपये प्रति किलोग्राम हो जाए। तो यहाँ पर बहत्तर लिखे, अनुपात पूछा है ना, तो इनका अनुपात निकाल लीजिए साथियों। कैसे? तिरसठ माइनस बहत्तर आपका कितना हो जाएगा? तो तिरसठ माइनस बहत्तर एक तरीके से आपका नौ हो जाएगा, और इधर नब्बे माइनस बहत्तर आपका कितना हो जाएगा? तो अट्ठारह हो जाएगा। इसका अनुपात देख लो साथियों, नौ एकम नौ हो जाएगा और नौ दोनों अट्ठारह हो जाएगा। तो कितने का अनुपात निकला साथियों? दो अनुपात एक का अनुपात निकला, और यही तो आपसे पूछा जा रहा था, इसलिए सही जवाब आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए अब उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका यहाँ पर क्या हो सकता है। चलिए, किसी निश्चित राशि पर कोई राशि है, इस पर साढ़े बारह वर्षों का साधारण ब्याज उस राशि का तीन बटे चार है, तो ब्याज की दर क्या होगी? देखिए कभी भी आपको प्रश्न में ऐसा कुछ दिखे कि साधारण ब्याज उस राशि का तीन बटे चार है या साधारण ब्याज उस राशि का पाँच बटे तीन है, कुछ भी आपको लिखे, यानी कि इसका मतलब होता है साधारण ब्याज यानी कि एस आई बराबर उस राशि का यानी कि पी और का की जगह पे गुणा और तीन बटे चार। ये बात आप समझ गए, यानी कि साथियों एस आई बटे पी बराबर क्या हो जाएगा? तीन बटे चार हो जाएगा। तो अब हमें साधारण ब्याज भी पता चल गया और मूलधन भी पता चल गया भाई, पी भी पता चल गया। तो अगर साथियों किसी किसी चीज़ का मूलधन चार है तो साधारण ब्याज कितना होगा साथियों? तीन होगा, ठीक है ना।
अच्छा, दर पूछ रहे हैं तो दर बराबर क्या होता है साथियों, एस आई गुणा हंड्रेड बटे पी और टी। अब हमारे सामने देखिए साधारण ब्याज है या नहीं है, साधारण ब्याज भी है तीन, टी है नहीं है, टी भी है साथियों साढ़े बारह और एस आई है नहीं है साथियों, एस आई भी है, तो कुल मिला के साथियों आर आप बहुत आराम से निकाल सकते हो। तो आर ये निकालना यानी कि दर निकालना है, साधारण ब्याज अगर तीन है गुणा सौ हो जाएगा, भाग में साथियों पी और टी, पी कितना है, पी अगर चार है तो टी की अगर बात करें टी कितना है साढ़े बारह, यानी कि बारह दूना चौबीस, चौबीस और एक आपका तेरह बटे दो है, तो साथियों यहाँ पर आपका तेरह आ जाएगा और यहाँ पर आपका कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। इतनी सी बात साथियों आपको मालूम होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ साथियों ये सब आप कुछ कुछ जो है ना वो साथियों समझ चुके होंगे। चलिए एक सेकंड, मुझसे यहाँ पर साथियों गलती हो गई, मुझसे यहाँ पर क्या गलती हो गई, एक सेकंड। देखिए बारह दूना चौबीस होगा ना, चौबीस और एक पच्चीस आपका हो जाएगा, तो पच्चीस बटे दो आएगा समय, तो कुल मिला के पच्चीस यहाँ पर आ जाएगा और नीचे जो दो है ना वो साथियों ऊपर चला जाएगा। अब देखिए पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौक आपके सौ, इस चार से ये चार कैंसिल हो गया, तो आर बराबर कितना निकला साथियों, छः प्रतिशत निकला। तो कुल मिला के छः प्रतिशत आपके इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता भाई। जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए साथियों सही जवाब आपका यहाँ पर क्या हो सकता है, बताइए। चलिए यहाँ पर देखिए अगर बात करें कि ए और बी ने किसी काम को, बहुत आसान सा प्रश्न है लेकिन लेंथी आपको लग रहा है, सब किताब में भी साथियों इसका सोल्यूशन बहुत लंबे चौड़े तरीके से दे रखा है, लेकिन बहुत आसान भाषा में मैं आपको आज की इस वीडियो में इस सवाल को समझाने वाला हूँ। ए और बी ने किसी काम को करने का पैंतालीस सौ रुपये ठेका लिया, यानी कि दो व्यक्ति हैं ए और बी, इन दोनों ने कहा कि भैया इस काम को तो हम कर देंगे लेकिन इसके लिए हम पैंतालीस सौ रुपये लेंगे, ठेका हम लेंगे पैंतालीस सौ रुपये का। कह रहे हैं कि ए अकेले अगर इस कार्य को करता है तो आठ दिन में करता है, ए अकेले अगर इस काम को करे तो आठ दिन में करता है, बी अकेले अगर इस काम को करे तो बी साथियों बारह दिन में करता है, और क्या कह रहे हैं साथियों सी की सहायता से अगर उन्होंने ये कार्य चार दिन में पूरा कर लिया, यानी कि अगर ए बी तो जुटे हैं, अगर सी भी साथियों जुट जाए, यानी कि तीनों लोग काम करने लगते हैं तो चार दिन में साथियों वो काम कर लेते हैं। तब ठेके की धनराशि सी का भाग क्या, यानी कि सी को कितने रुपए मिले। तो कुल मिला के एक ऐसा नंबर ले लो जो आठ के पहाड़े में भी हो, बारह के पहाड़े में भी हो, चार के पहाड़े में भी हो, तो साथियों चौबीस वो नंबर है। आठ तिया कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, बारह दूना चौबीस हो जाएगा, चार छंग आपका चौबीस हो जाएगा। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब देखिए अगर बात करें, देखिए अब यहाँ पर ए बी सी ये एक दिन में छः काम कर रहे हैं, ए एक दिन में तीन काम कर रहा है, यानी कि ए एक दिन में तीन काम कर रहा है, बी एक दिन में दो काम कर रहा है, तो सी एक दिन में कितना काम करेगा भाई? तो तीनों लोग मिलकर जब छः काम कर रहे हैं और ए बी ने मिलकर पाँच काम कर लिया तो जाहिर सी बात है सी एक दिन में एक काम करेगा। तो बस अब कुछ नहीं आपको करना है। अब कह रहे हैं ना कि सी का भाग यानी कि सी को कितने रुपए मिलेंगे, अगर सी भी इसमें हिस्सा ले ले पैंतालीस सौ रुपये में, अगर सी भी हिस्सा ले ले यानी कि ए बी सी अगर तीनों लोग काम करें और पैंतालीस सौ रुपये मिले तो सी का भाग क्या होगा, सी को कितनी धनराशि मिलेगी। टोटल क्या है साथियों पैंतालीस सौ। अब ये एक तरीके से ये काम में तीनों लगे हैं और ए एक दिन में तीन काम करता है, बी एक दिन में साथियों या एक घंटे में जो भी यहाँ पर दे रखा होगा एक दिन दे रखा है, ए एक दिन में तीन काम करता है, बी एक दिन में दो काम करता है, सी एक दिन में एक काम करता है। तो अब इसी हिसाब से इनको ये धनराशि भी इसमें से मिलेगी। तो ए सी का पूछा गया, सी के सी एक दिन में एक काम करता है, टोटल काम कितना है साथियों, टोटल काम छः है तो छः हो जाएगा। अब इसको कट कर लीजिए साथियों, देखिए छः छः चंग छत्तीस हो जाएगा, छः सत्ते आपका बयालीस हो जाएगा, तीन जाएगा तीस हो जाएगा, छः पंजे आपका तीस हो जाएगा। तो कुल मिला के अगर बात करें सी का जो भाग होगा साथियों वो कितना होगा, वो सात सौ पचास होगा। और सात सौ पचास कौन से ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर सी वाले में है। यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चार किलोमीटर प्रति घंटा की दर से चलता हुआ एक व्यक्ति तीन घंटे पैंतालीस मिनट तक कुछ दूरी चलता है। चलिए, यदि वही व्यक्ति साइकिल चलाकर साढ़े सोलह किलोमीटर प्रति घंटा की गति से उतनी ही दूरी तय करता है तो उसे कितनी दूरी तय करने में, तो उसे उतनी दूरी तय करने में कितना समय लगेगा। देखिए आपसे पूछा जा रहा है समय कितना लगेगा। सबसे पहले आप सवाल को समझिए, अगर आप सवाल को समझ जाते हैं तो ये आसान हो जाता है आपके लिए इसको हल करना। देखिए चाल चार किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल रहा है कोई, और एक व्यक्ति उसको साढ़े पौने चार घंटे में एक तरीके से तीन घंटे पैंतालीस मिनट में तय करता है। तो कुल मिला के अगर बात करें यहाँ पर चाल भी है, यहाँ पर समय भी है, तो दूरी तो आप कम से कम पता कीजिए कितनी है, क्योंकि दूरी हमें इसमें काम आने वाली है। तो दूरी की अगर बात करें साथियों क्या होता है, दूरी बराबर होता है चाल गुणा समय। इतनी बात आपको मालूम होना चाहिए। दूरी बराबर क्या होता है साथियों, चाल गुणा समय। तो अगर बात करते हैं साथियों दूरी पर चाल कितनी है, चार तो आपकी चाल किलोमीटर प्रति घंटा है। समय की बात करें तीन घंटे समय है और 45 मिनट को घंटे में कैसे बदलेंगे साथियों, 45 बटे साठ कर देंगे, 60 मिनट से, अरे भाई 45 मिनट को 60 से भाग कर देंगे। तो अगर बात करते हैं साथियों पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौक आपके कितने हो जाएंगे, 60 हो जाएंगे। तो यहाँ पर अगर बात करते हैं ना साथियों तीन सही तीन बटे चार हो जाएगा, यानी कि मैं कह सकता हूँ साथियों चार तिया बारह, बारह और तीन पंद्रह बटे चार आ जाएगा, यानी कि दूरी बराबर क्या आ जाएगी, चार गुणा पंद्रह बटे चार आ जाएगी। इस चार से ये चार साथियों कैंसिल हो जाएगा। तो अब आपको कम से कम दूरी तो पता चल गई कि दूरी कितनी है भाई, दूरी आपकी पंद्रह किलोमीटर है। चलिए दूरी आपको पंद्रह किलोमीटर प्रति चल, चल गई, ये बहुत अच्छी बात है। दूरी कितनी हो गई यहाँ पर हम लिख लेते हैं, दूरी बराबर जो हो गई साथियों वो पंद्रह किलोमीटर हो गई, ये बात आप लोग नोट करेंगे। अब उसके बाद देखिए, अब वही व्यक्ति है, अब साइकिल चलाकर ये जाता है तो साढ़े सोलह किलोमीटर प्रति घंटा की गति से जाता है और उतनी ही दूरी तय करता है, ये इतनी दूरी करता है, तो समय कितना लगेगा ये आपसे पूछा जा रहा है। तो समय बराबर साथियों क्या होता है, समय बराबर होता है साथियों दूरी बटे दूरी बटे चाल होता है। तो अब आपके सामने साथियों दूरी भी है, कितनी है, पंद्रह किलोमीटर की दूरी है। चाल की अगर बात करें साढ़े सोलह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल है, तो कुल मिला के अगर बात करें साथियों पंद्रह बटे साढ़े सोलह किलोमीटर प्रति घंटा हो गई, ठीक है ना। अब अगर बात करें, अब एक चीज देखिए साथियों, यहाँ पर मिनट में है, यानी कि जो समय है ना वो मिनट मिनट में दे रखा है, और ये जो समय आएगा हमारे पास वो घंटे में आएगा। तो घंटे को मिनट में बदलने के लिए उससे हम साठ की गुणा करते हैं, ठीक है ना। इतनी बात आपको क्लियर हो गई। चलिए अब इस पॉइंट को हटाकर साथियों ये जीरो हम बढ़ाएंगे, ठीक है। अब अगर बात करें ये एक सौ पैंसठ है, इसको पाँच से ज़रा कट करो तो पाँच तिया पंद्रह और पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह, ये जीरो आ जाएगा। अब अगर बात करते हैं साथियों तीन एकम तीन और उसके अलावा तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, यानी कि ये आ जाएगा छः सौ और ये आ जाएगा ग्यारह। अब इसको सॉल्व करा लो साथियों, आंसर आपका आपके सामने आ जाएगा। चलिए कोई दिक्कत नहीं, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह पंजे कितना हो जाएगा, पचपन हो जाएगा, पाँच बचेगा ये पचास हो जाएगा, ग्यारह चौक कितना हो जाएगा साथियों, चवालीस हो जाएगा। अब कितना बचेगा साथियों, ग्यारह चौक चवालीस हो जाएगा, छः बचेगा, पॉइंट लगेगा, जीरो बढ़ जाएगा, ग्यारह छंग के तो छियासठ हो जाएगा, ग्यारह पंजे कितना हो जाएगा, पचपन हो जाएगा। तो कुल मिला के अगर बात करें चौवन पॉइंट पाँच करके कुछ आंसर आएगा, ठीक है ना। चौवन पॉइंट पाँच कहाँ पर साथियों लिखा हुआ है, तो चौवन पॉइंट पाँच आपका ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। देखिए यहाँ पर जो बात की गई है वो ये की गई है कि एक पेन का अंकित मूल्य बारह रुपए है, यानी कि एक पेन, पेन पर जो मूल्य लिखे हुए हैं वो बारह रुपए एमआरपी पड़ी है। इस पेन पर पंद्रह प्रतिशत की एक बट्टा दिया जाता है, एक दूसरा बट्टा, अच्छा एक बट्टा दिया जाता है पंद्रह प्रतिशत का, उसके बाद एक बट्टा और दिया जाता है जिससे पेन का विक्रय मूल्य जो है ना, पेन बारह की जगह दोनों बट्टे देने के बाद बारह की जगह पेन आठ रुपये सोलह पैसे का हो जाता है। तो दूसरा बट्टा कितना दिया गया ये आपसे पूछा जा रहा है। देखिए पेन का अंकित मूल्य कितना है, बारह रुपये है। पेन पर जो पंद्रह प्रतिशत का बट्टा दिया यानी कि पेन को पचासी प्रतिशत में बेचा, बिल्कुल सही साथियों। अरे भाई सौ माइनस सौ माइनस पंद्रह करेंगे ना, सौ माइनस पंद्रह करेंगे तो पचासी आ जाएगा। गुणा दूसरे बट्टे की अगर बात करें, मान लीजिए एक्स प्रतिशत का बट्टा दिया दूसरा, दूसरे बट्टे की दर क्या है, मान लीजिए एक्स प्रतिशत है, तो यहाँ पर सौ माइनस ही तो एक्स करेंगे। जब यहाँ पर पहला बट्टा पंद्रह प्रतिशत था तो हमने सौ माइनस पंद्रह किया, अब दूसरा बट्टा मान लेते एक्स है तो सौ माइनस एक्स करेंगे, यहाँ पर सौ आ जाएगा बराबर। इन दो बट्टे देने के बाद उसकी कीमत आठ रुपये सोलह पैसे हो गई, आठ रुपये सोलह पैसे हो गई। तो अब इसको साथियों कैलकुलेट करो और x का मान निकालो, जो x का मान होगा वही आपका आंसर आ जाएगा। अब यहाँ पर अगर इसको कैलकुलेट करने पर आए तो दो छंग बारह और इसको अगर कट करें साथियों यहाँ पर पचास आ जाएगा। और अगर इसको कट करें क्या, देखिए पाँच एकम पाँच हो जाएगा और साथियों पाँच एकम पाँच, पाँच सत्ते आपका पैंतीस हो जाएगा। इतनी बात आपको साथियों समझ में आ गई होगी, उम्मीद करता हूँ। देखिए दो तिया छः हो जाएगा और ये साथियों पाँच हो जाएगा और सत्रह तिया कितना हो जाएगा, कुल मिला के सत्रह तिया आपका इक्यावन हो जाएगा, ठीक है ना। और ये बटे पाँच भी हो जाएगा, गुणा आपका क्या हो जाएगा, सौ माइनस एक्स हो जाएगा, भाग कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा और बराबर कितना हो जाएगा, आठ पॉइंट एक छः हो जाएगा। इतनी बात आपको साथियों समझ में आ गई होगी। चलिए कोई दिक्कत नहीं। अब एक काम करिए साथियों, अब काम आप ये करिए कि जो नीचे नीचे है उसकी इससे गुणा करा दीजिए, तो पाँच और सौ है ना, तो पाँच और सौ की गुणा इससे हो जाएगी, बिल्कुल सही। अब ये यहाँ पर से हट गया, अब ये यहाँ पर से हट गया और नीचे इक्यावन है तो नीचे इक्यावन की भाग करा दीजिए, नीचे इक्यावन की भाग करा देंगे। इतनी एक एक सेकंड, हाँ इक्यावन ही था, इक्यावन की भाग करा देंगे। तो इतनी बात साथियों मैं उम्मीद करता हूं आप सभी लोगों के यहाँ पर समझ में आ चुकी होगी। ये पॉइंट लगा है ना, इस पॉइंट को हटाएंगे, नीचे दो जीरो बढ़ जाएंगे एक लगा के, इस सौ से ये सौ कैंसिल हो जाएगा। इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब यहाँ पर आठ सौ सोलह है गुणा पाँच इक्यावन है। अब अगर बात करें साथियों, देखिए इसको जरा तीन से कट कराइए तो तीन एकम तीन, तीन सत्ते इक्कीस हो जाएगा। इसको कट कराइए तीन दूना छः हो जाएगा, ये आपका दो बचेगा इक्कीस हो जाएगा, तीन तीन सत्ते इक्कीस हो जाएगा और तीन दूना छः हो जाएगा। अब सत्रह से अगर कट कराइए साथियों, सत्रह एकम सत्रह हो जाएगा, यहाँ पर कितना जाएगा दस जाएगा, और सत्रह छंग होते हैं साथियों एक सौ दो, तो सत्रह छंग आपके एक सौ दो हो जाएंगे। अब अगर बात करें सोलह की और पाँच की गुणा कितनी हो जाएगी साथियों, सोलह पंजे अस्सी हो जाएगा। तो अब आपके सामने जो आएगा यानी कि सौ माइनस एक्स बराबर अस्सी आ जाएगा, ठीक है ना, यानी कि माइनस एक्स बराबर अस्सी माइनस सौ आ जाएगा, माइनस प्लस है तो कुल मिला के घटेगा, तो माइनस एक्स बराबर कितना आ जाएगा, माइनस बीस आ जाएगा। इस माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा तो एक्स का मान जो आएगा वो बीस प्रतिशत आ जाएगा, यानी कि बीस आ जाएगा कुल मिला के। तो दूसरे बट्टे की दर क्या होगी, बीस होगी। मैंने आपको बताया था कि एक्स का मान हमें निकालना है और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या हो सकता है। चलिए यहाँ पर अगर बात करें साथियों, एक, एक तरीके से निम्नलिखित आयत चित्र का अध्ययन करके नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर आपको बताना है। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको साथियों समझा देता हूँ क्या यहाँ पर पूरा मैटर है। देखिए ये जो नीचे लिखा हुआ है ये आयु लिखी है वर्षों में, जैसे कि पंद्रह वर्ष, बीस वर्ष, पच्चीस वर्ष, तीस वर्ष, और उसके बाद ये व्यक्तियों की संख्या, यानी कि अगर आपसे कहा जाए कि पंद्रह से बीस वर्ष के लोग जो है ना वो कितने हैं, तो वो चार सौ पचास है। अगर मैं आपसे कहूँ साथियों, क्या अगर मैं आपसे कहूँ कि यहाँ पर बीस से पच्चीस वर्ष के लोगों की संख्या कितनी है, तो दो सौ पचास है। उसके अलावा चालीस से पैंतालीस की अगर मैं साथियों बात करूं तो ये मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर ये पच्चीस तक आएगा, ठीक है ना, पच्चीस पर आएगा। और, अ, तीस से पैंतीस की अगर बात करूं साथियों तो कितना आएगा, ये मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा सौ से कम आएगा, यानी कि पचहत्तर पर आएगा। ये आपको साथियों ध्यान रखना है। अब पहला प्रश्न साथियों आपसे क्या पूछा जा रहा है एक बार देखिए और बताइए। कहा आपसे साथियों ये जा रहा है कि पंद्रह से पैंतालीस वर्षों की आयु वर्ग के व्यक्तियों की कुल संख्या कितनी है। तो पंद्रह से पैंतालीस की बताई गई है, पंद्रह से पैंतालीस की बताई है, कोई दिक्कत नहीं है साथियों, बहुत आसान है। पंद्रह किधर गया, पंद्रह से पैंतालीस, पंद्रह आपका ये हो गया, पैंतालीस आपका ये हो गया, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। तो पंद्रह से बीस वर्ष की साथियों कितनी है, तो चार सौ पचास है, चार सौ पचास लिख लिया। चलिए इतनी बात आपको साथियों समझ में आ रही होगी, अगर समझ में आ रही है तो बहुत अच्छी बात है। चलिए उसके बाद अगर बात करें बीस से पच्चीस की अगर बात करते हैं तो कितनी है, एक सेकेंड, बीस से पच्चीस की बात करें तो दो सौ पचास है, तो साथियों क्या आ जाएगा आपका दो से पचास आ जाएगा, दो सौ पचास आ जाएगा। उसके बाद पच्चीस से तीस की आयु कितनी है, एक सौ पचास है, तो साथियों एक सौ पचास हो जाएगी। इतनी बात आपको साथियों समझ में आ गई। क्या कहा गया था, कहा गया था कि पंद्रह से पैंतालीस वर्ष तक, यानी कि अंत तक की आपसे पूछी जा रही है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, तो चार सौ पचास आ गया, 250 आ गया और 150 आ गया। अब अगर बात करते हैं साथियों 30 और 35 की, 30 और 35 की अगर बात करें कितनी है साथियों, मैंने आपको बताई थी 75 है, लगभग कम है थोड़ी, तो ये आपका 75 हो जाएगा। 35 से 40 की जब हम साथियों बात करते हैं तो ये आपकी कितनी है, 50 दे रखी है, ठीक है। और उसके बाद साथियों 40 से 45 तक की कितनी है, तो 25 है। अब इसको कैलकुलेट कर लो और यही आपका साथियों आंसर हो जाएगा भाई। चलिए तो ज़ीरो, ठीक है ना, या तो ऐसा काम करो, एक काम ये करो, चलो वैसे ही कैलकुलेट कर लो इसको, ज़ीरो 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 पाँच और ये पाँच आपका दस आ जाएगा, दस का ज़ीरो हासिल का एक लग जाएगा, पाँच पाँच दस, दस पंद्रह, पंद्रह और साथियों ये आपका कितना हो जाएगा, तेईस, बाईस हो जाएगा, बाईस और एक आपका ये तेईस हो जाएगा, तेईस और साथियों ये सात कितना हो जाएगा, फिर वही आ जाएगा, ठीक है, तीस हो जाएगा तो ये तीन लग जाएगा, ये चार और तीन सात हो जाएगा, सात आठ नौ दस यानी कि दस आ जाएगा, तो कुल मिला के एक हज़ार साथियों आपका आंसर आ जाएगा। और एक हज़ार कौन से ऑप्शन में है, तो एक हज़ार ऑप्शन नंबर सी में है, तो जिनका आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी है बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए तीस, बीस और तीस वर्षों के आयु के वर्गों की कुल संख्या अब आपसे यहाँ पर पूछी जा रही है साथियों, क्या यहाँ पर राइट आंसर हो सकता है, देखिए और बताइए सही जवाब आपका क्या हो सकता है। चलिए बीस तीस वर्षों के आयु वर्ग के व्यक्तियों की कुल संख्या, 20 और 30 की यहाँ पर बात की गई है, 20 और 30 की यहाँ पर साथियों बात की गई है, कोई दिक्कत नहीं, बहुत आराम से यहाँ पर हम लोग बता देंगे। चलिए 20 की अगर बात करते हैं तो 250 है, कितनी है साथियों, 250 है। और 30 की अगर साथियों बात करते हैं तो कितनी है, 30 की साथियों कितनी है, 150 है, तो 150 है। कुल मिला के ये दोनों जुड़ जाएंगे और जब जुड़ जाएंगे तो 400 आपका आंसर आ जाएगा। अब आंसर देखना है साथियों, 400 कहीं पर है तो बिल्कुल साथियों 400 है, 400 आपके ऑप्शन नंबर बी में है, तो यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है भाई। बहुत बढ़िया, एक सेकेंड एक सेकेंड, हाँ ठीक है, 400 आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। जिनका भी आंसर यहाँ पर बी है तो बिल्कुल सही है। तो ये साथियों UP POLICE Constable के लिए दस दस क्वेश्चन मैंने रखे, दस क्वेश्चन रीजनिंग के, दस क्वेश्चन मैथ के, बाकी पचहत्तर पूरे क्वेश्चंस रखे हिंदी के और साथियों सामान्य ज्ञान के। तो ये क्लास आपको कैसी लगी एक बार कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बताइएगा कि ये क्लास आपको साथियों कैसी लगी, और इस वीडियो को साथियों अपने मित्रों तक शेयर कीजिएगा, प्यारे से कमेंट के माध्यम से बताइएगा कि ये क्लास आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।